जय मां भद्रकाली, जय मां चामुंडा, जय। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Balaji astrology में। तो कन्या राशि वालों, दुश्मन की हालत कौड़ियों जैसी होगी, दर दर की ठोकरें खाएंगे। दुश्मन के मित्रों, अब आपका वक्त आ गया है। शनिदेव जब न्याय करते हैं तो अच्छे अच्छे के पसीने निकल जाते हैं। ले सबसे पहले आप सभी से वीडियो को लाइक अवश्य करें और कमेंट बॉक्स में ओम शनिश्चराय नमः अवश्य लिखें। दोस्तों, खिड़की दरवाजे बंद करके देखना, क्योंकि रोंगटे खड़े करने वाला सच आपको बताने वाला हूं। सुनकर आपका भी आंखों से आंसू निकलने लगेंगे। दोस्तों, अगले सात दिनों में बहुत बड़ा टहलका मचने वाला है आपके जीवन में। कोने में जाकर चुपके से देखना, बहुत बड़ी निराली खबर लेकर आया हूं। दोस्तों, सोमवार से रविवार यह सप्ताह आपकी जिंदगी का बहुत ही बद्धा सप्ताह होने वाला है। सितारे आपके जीवन में करेंगे एक अनोखा और निराला परिवर्तन, जानकर आप भी हैरान हो जाएंगे। तो आइए जानते हैं कि यह सप्ताह आपके जीवन का कैसा रहने वाला है, क्योंकि खुशखबरी आपको मिलने वाली है और उसी के साथ क्या-क्या चुनौतियों का सामना आपको करना पड़ेगा, क्या सावधानियां रखें जिससे कोई परेशानी आपको न हो, वहीं आपका व्यापार कैसा रहेगा, आपकी नौकरी कैसी रहेगी, स्वास्थ्य कैसा रहेगा, तो प्रेम संबंध कैसे रहेंगे। इस वीडियो के अंदर सारी की सारी जानकारियां देने वाले हैं, तो जानने के लिए अंत तक बने रहिएगा और दोस्तों, इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। आपके लिए पूरे सप्ताह का महाराशिफल लेकर आए हैं तो एक लाइक तो बनता है। और नीचे कमेंट बॉक्स में जाइए और ओम नमः शिवाय जरूर लिख दीजिए। भगवान भोलेनाथ जी की कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी और यह सप्ताह आपके जीवन का बेहतरीन बनने वाला है। दोस्तों, तो बोलिए ओम नमः शिवाय। आइए दोस्तों, जानते हैं कि यह सप्ताह आपके जीवन में कैसा रहेगा। बिल्कुल अंत तक बने रहिएगा, क्योंकि बहुत जरूरी जरूरी खबरें हैं दोस्तों। बीच में कुछ सावधानियां बताएंगे, अंत में कुछ अचूक उपाय बताएंगे। दोस्तों, प्यार मोहब्बत की बात करें तो प्यार मोहब्बत के मामले में यह समय आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। आप अपने रिश्ते को आगे बढ़ाने का फैसला ले सकते हैं। साथ ही आपके जो परिवार के लोग हैं, इसकी मंजूरी भी दे सकते हैं। दोस्तों, इसकी पूरी संभावना है। तो जिन लोगों के परिवार वाले मान नहीं रहे थे, इस सप्ताह उनको मनाने की कोशिश करिएगा। आपको दोस्तों खुशखबरी ही मिलने वाली है। यदि आप पहले से ही शादीशुदा हैं तो इस दौरान जीवन साथी के साथ आपके जो रिश्ते हैं और ज्यादा दोस्तों जोड़ने वाले हैं और अच्छी मधुरता आने वाली है। जिन लोगों की पर्सनल लाइफ में पहले कोई प्रॉब्लम चल रही थी, पति पत्नी के बीच कोई लड़ाई झगड़े या कोई दिक्कत चल रही थी, वह भी अब दोस्तों कम होने वाली है और पुनः एकजुटता और प्रेम बढ़ने वाला है रिश्तों में। तो दोस्तों, यह सब समय यह सप्ताह प्रेम संबंधों के लिए पारिवारिक जीवन में बहुत अच्छा रहेगा। शादीशुदा लोगों के लिए भी अच्छा है। बात अगर उन लोगों के लिए करें जो लोग अपने लिए पार्टनर की खोज में हैं, कोई जीवन साथी की चाह रख रहा है। कुंवारे लोगों के लिए यह सप्ताह बहुत ही अच्छा रहेगा, क्योंकि जो सितारों का ग्रह गोचर हो रहा है आपकी लव लाइफ के लिए बहुत ही लकी रहेगा। तो यह चीज उन लोगों पर भी लागू है जो लोग कुंवारे हैं, अपने लिए योग्य पार्टनर की चाह रख रहे हैं, तो उनके जीवन में भी कोई इंसान आ सकता है जो उनका पूरा जीवन दोस्तों साथी बनकर गुजारेगा। तो दोस्तों इस समय में बहुत ही अच्छे योग हैं, आपके लिए कोई अच्छा रिश्ता आ सकता है, आपके जीवन में कोई अच्छा साथी बनकर आ सकता है। तो दोस्तों तैयार रहिएगा, इस सप्ताह में अपने आप को अप टू डेट रखें, सामने वाले की भावनाओं को आप मैच करें, तो दोस्तों आपका काम बन सकता है। जो लोग संतान के इच्छुक हैं, जिन लोगों को संतान के लिए चाह रखते हैं, संतान की प्राप्ति नहीं है, उनके लिए भी यह सप्ताह बहुत अच्छी खुशखबरी आपको मिल सकती है। संतान के इच्छुक जातकों को खुशखबरी मिलने की प्रबल संभावना है। तो दोस्तों संतान लोगों को इस समय संतान मिल सकती है। कामकाज की दृष्टिकोण से देखें तो यह समय आपके लिए सामान्य से ज्यादा बेहतर रहने वाला है। दोस्तों सप्ताह बहुत अच्छा है, व्यापार के लिए, व्यापारियों के लिए बहुत अच्छे योग्य है। दोस्तों देखा जाए तो जो लोग कुछ नया करने की सोच रख रहे हैं, कुछ नया करने की दोस्तों सोच रहे हैं, तो के लिए भी यह सप्ताह अच्छा है। आप चाहें तो इस सप्ताह ही उस चीज की शुरुआत कर सकते हैं, आपको बहुत अच्छी शुरुआत मिलेगी। जिन लोगों के काम दोस्तों कई समय से ठप पड़े हुए हैं, उनके कामों में भी गति इस सप्ताह आने वाली है। सामान्य से अच्छा मुनाफा आप लोग इस सप्ताह कमा लेंगे। वहीं दूसरी ओर नौकरी वाले जातक दोस्तों, दफ्तर में लंबित कार्यों का थोड़ा सा जो बोझ है आपके ऊपर बढ़ने वाला है। इस सप्ताह आपको कामकाज के लिए भागदौड़ थोड़ी ज्यादा करनी पड़ेगी, मेहनत ज्यादा करनी पड़ेगी, परंतु आप सारा काम अच्छे से कर लेंगे। थोड़ा सा दिमाग पर बोझ रहेगा, परंतु शाम होते होते हर एक काम दोस्त आपका बन ही जाएगा और एक दिन की अच्छे से शुरुआत आप कर सकते हैं। परंतु भागा दौड़ी और थोड़ा सा बोझ बढ़ने वाला है इस सप्ताह, परंतु मेहनत बढ़ेगी तो परिणाम भी उतने ही अच्छे आपको मिलेंगे। इन चीजों से आपके बॉस, आपके उच्च अधिकारी आपसे प्रसन्न रहेंगे और आपके दोस्तों तरक्की के द्वार भी खुल सकते हैं, प्रमोशन वगैरह भी मिल सकता है। दोस्तों इस अवधि में आप अपना सर्वश्रेष्ठ देने का प्रयास करेंगे। वहीं व्यापार से जुड़े जातकों के लिए धन लाभ की स्थिति अच्छी है।
खास तौर पर अगर आप काम अनाज का करते हैं, तेल का काम होते हैं, सोने चांदी आदि का कामकाज करते हैं, तो यह समय आपके लिए बेहद लाभदायक रहने वाला है। अन्य लोगों के लिए भी अच्छा रहेगा। आर्थिक स्थिति मजबूत बनेगी। यदि आप किसी वाहन या आदि की खरीदने की योजना बना रहे हैं तो जल्द ही आपकी यह योजना और आपका सपना सच हो सकता है। वहीं दोस्तों, अतीत में किया हुआ परिश्रम आज के दिन अच्छा फल दे सकता है। यानी कि पिछले समय आपने किसी चीज को लेकर बहुत मेहनत की थी, चाहे वह व्यापार, नौकरी हो या कोई भी चीज हो, उसका अच्छा परिणाम इस सप्ताह में आपको मिल सकता है, तो बहुत अच्छा योग है। पुराने परिश्रम का फल आपको अब मिलने वाला है। दोस्तों, व्यापार से जुड़े जातकों की आर्थिक समस्या का समाधान भी हो रहा है। जो लोग पिछले समय कर्ज में थे, उन लोगों का कर्ज इस सप्ताह काफी हद तक कम होने वाला है। बस समय की मांग है कि जो भी करें बिल्कुल मेहनत से, लगन से करें, तो आपके लिए सब कुछ अच्छा रहेगा। दोस्तों, इंसान हंसता तो सबके सामने है, लेकिन रोता उसी के सामने है जिस पर उसे खुद से ज्यादा भरोसा हो। तो अगर आपके सामने कोई रो रहा है तो समझ लीजिए उसको आप पर बहुत भरोसा है, तो उसका साथ दीजिए और उसकी समस्या का समाधान करने में आपको भी थोड़ा सा उसका साथ अवश्य देना चाहिए। दोस्तों, कर्म वह फसल है, आपके जो कर्म है आपकी वह फसल है जिसे हमें काटना ही है, हर हाल में, चाहे कुछ भी हो जाए। इसलिए हमेशा अच्छे बीज बोए ताकि फसल अच्छी आए और सुख देने वाली हो। यानी कि दोस्तों, जो कर्मों का बीज है वह अच्छा होना चाहिए। आपके कर्म अच्छे होने चाहिए, क्योंकि यह जो कर्म की फसल है आपको हर हाल में इस जन्म में ही काटनी है। दोस्तों, तो क्यों ना अच्छे बीज बोए जाए, अच्छी खाद डाली जाए उसमें। तो दोस्तों, समझदार है आप, हम क्या कहना चाहते हैं आप अच्छे से समझ गए होंगे। दोस्तों, यह जो सप्ताह है बहुत ही अच्छा है। कुल मिलाकर आप सभी के लिए हर क्षेत्र में अच्छे संकेत दे रहा है। सितारों का योग ऐसा बार बार नहीं बनता है। कुछ सावधानियां भी हैं जो हम बताएंगे, परंतु उससे पहले हम आपको एक चीज बताना चाहते हैं कि जो भी लोग हमसे सवाल पूछना चाहते हैं वह इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर आप हमसे पूछ सकते हैं। अगले सप्ताह की जब हम वीडियो लाएंगे रविवार के दिन, यानी कि जब अगला रविवार आएगा तब हम आपके लिए सवाल जवाब वाली वीडियो लेकर आएंगे। जब साप्ताहिक राशिफल वाली वीडियो लेकर आएंगे तब उसमें आपका नाम, आपकी समस्या और आपको समाधान उस वीडियो के अंत में जरूर बताएंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो के नीचे सवाल करिए, अगले साप्ताहिक राशिफल में उसका जवाब दिया जाएगा।
तो जो भी लोग चाहते हैं कि उनकी कोई समस्या हो, कोई हमसे सवाल पर्सनल, तो आप नीचे लिखकर पूछ सकते हैं। अब कुछ सावधानियां। दोस्तों, समय खर्चे वाला दिखाई दे रहा है, बहुत खर्चे होने वाले हैं। परिवार से संबंधित चीजों में भी बहुत खर्चे होंगे। खर्चों पर काबू करिएगा, वरना बार बार भविष्य में बहुत ज्यादा कर्ज में डूब सकते हैं। बातचीत करें किसी से भी, चाहे परिवार में चाहे बाहर, नौकरी धंधे, कहीं भी बातचीत करें तो सावधानी रखें। नकारात्मक शब्दों का प्रयोग होने से विवाद हो सकते हैं। इसके थोड़े दोस्तों योग बन रहे हैं। मन में नकारात्मक विचारों को न उपजने दें। आपके मन में कोई भी गलत चीज नहीं आनी चाहिए। सप्ताह अपने व्यवहार को सहज बनाकर रखें। बड़े बड़ों के साथ विवाद हो सकता है, मतभेद हो सकता है, गुस्से के कारण स्थिति बिगड़ सकती है। बच्चों को आपके सहयोग की भी जरूरत पड़ेगी, तो उनका दोस्त मार्गदर्शन अवश्य करिएगा। कोई सवाल परेशानी हो तो नीचे लिखकर बताएं। धन्यवाद दोस्तों, जय माता दी। आपका भविष्य उज्जवल हो। इस सप्ताह के उपाय की अगर बात करें, भगवान भोलेनाथ जी के मंदिर जाकर शिवलिंग पर जल अवश्य चढ़ाए। दुख दर्द दोस्तों वहीं से सारे कटेंगे। जो भी माता लक्ष्मी का भक्त है और चाहता है कि आपके घर में हमेशा धन धान्य की बरकत रहे, तो दोस्तों एक लाइक तो इस वीडियो को कर दीजिए और नीचे कमेंट बॉक्स में जय लक्ष्मी माता जरूर लिखिएगा। माता रानी का आशीर्वाद आपके और आपके पूरे परिवार पर बना हुआ रहेगा। आइए दोस्तों जान लेते हैं कि आखिर क्या कह रहे हैं सितारे अगले तीन दिनों में। दोस्तों ध्यान से सुनिएगा कि आपका जो मानसिक तनाव है अगले तीन दिनों के अंदर कम होने वाला है। पिछले समय में जो चीज आपको परेशान कर रही थी, जो चीज आपको तनाव दे रही थी, वह अब दोस्तों खत्म होने वाली है। समस्या दूर होगी। फितूर सितारों का प्रभाव आपके मानसिक तनाव को कम करेगा। वहीं दोस्तों आज आप अपने महत्वपूर्ण कार्यों पर ध्यान दे पाएंगे। अगले तीन दिन दोस्तों आप लगन से काम कर पाएंगे। सितारों का प्रभाव आपके दोस्तों मस्तिष्क पर, आपकी जो कार्य प्रणाली है उस पर भी दोस्तों दिखाई देगा। अगर आप नौकरी करते हैं तो वहां आपको मनपसंद प्रोजेक्ट पर काम करने का अवसर मिल सकता है। आपको अपना सर्वश्रेष्ठ देने का प्रयास करना चाहिए। इसके अलावा यदि आप बेरोजगार हैं और नौकरी की तलाश कर रहे हैं तो यह तीन दिन आपके लिए बहुत ही खास हो सकते हैं। जो दोस्तों कोई अच्छी कंपनी से इंटरव्यू के लिए बुलावा भी आ सकता है और साथ ही जो लोग अपने लिए कुछ धंधे की शुरुआत करना चाहते हैं, व्यापार की शुरुआत करना चाहते हैं, उनके लिए भी यह तीन दिन बहुत ही शानदार रहेंगे। पैसों के मुनाफे की बात करें तो दोस्तों इधर उधर से आप बहुत अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। एक नहीं दोस्तों, कई सारे रास्तों से आपको पैसा मिलेगा जीवन साथी के साथ। दोस्तों आपके जो मतभेद है थोड़े से गहरे हो सकते हैं। लड़ाई झगड़े दोस्तों बढ़ सकती है, मनमुटाव भी दोस्तों बढ़ सकता है। आपका जो लापरवाह वाला रवैया है दोस्तों, आपके बीच कड्डेचवाहट और ज्यादा बढ़ाएगा, बेहतर होगा।
आप अपने शादीशुदा जिंदगी पर भी थोड़ा ध्यान देने की कोशिश करें, नहीं तो दोस्तों दूरियां और बाहर रह सकती है। दोस्तों, संसार में केवल जो मनुष्य है वही एक ऐसा प्राणी है जिसका जो जहर है उसके दांतों में नहीं बल्कि उसकी बातों में होता है। क्योंकि दोस्तों, जो इंसान के बोल है वह किसी भी इंसान को छलनी करने में या फिर दोस्तों उसको प्रेम पाने में मदद कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं तो आपके जो बोल है, आपकी जो बातें हैं, उससे आप किसी का दिल भी जीत सकते हैं और किसी के दिल में छेद भी कर सकते हैं। इसीलिए ध्यान रखिएगा, अपनी बातों को हमेशा ध्यान से बोलिएगा। आपके जो शब्द हैं वह हमेशा सही होने चाहिए, क्योंकि इंसान का जो जहर होता है वह दांतों में नहीं बल्कि बातों में होता है। अगर इस बात से आप सहमत हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में राधे राधे जय कन्हैया लाल की जरूर लिखिएगा और इस वीडियो को अवश्य लाइक करिएगा। दोस्तों, अपने पापों के फल से तो गंगा पुत्र भीष्म भी ना बच पाए और तुम सोचते हो कि केवल गंगा नहाने से तुम्हारे पाप धुल जाएंगे, तो यह गलत बात है। इसलिए हमेशा ध्यान रखिएगा कि अगर अनजाने में भी आपसे कोई ना कोई पाप हुआ है तो उसको होने के लिए आपको कर्म अच्छे करने पड़ेंगे। अगर आप अपने पापों को धोना चाहते हैं तो आप अपने कर्मों को अच्छा करिए, अन्यथा दोस्तों पापों का फल तो आपको इसी जन्म में भुगतना पड़ेगा। कामकाज के मोर्चे पर दिन आपके लिए यह तीन बहुत ही अच्छे हैं। नौकरी वालों और व्यापार वालों दोनों के लिए बहुत शानदार है, परंतु इन तीन दिनों में आपका कोई राज बाहर आ सकता है। दोस्तों, यानी कि ध्यान रखिएगा कि आप जो भी काम कर रहे हैं, आप जो भी भविष्य के लिए करना चाहते हैं, किसी को भी ना बताएं, अन्यथा करने से पहले ही आपका यह काम दोस्तों कोई टांग अड़ा सकता है उस काम में, या फिर दोस्तों आपको कार्य से भटका सकता है। इसलिए ध्यान रखिए, अगर आप कुछ करना चाहते हैं तो पहले उसे कर दीजिए। जब आप कर देंगे तो लोगों के सामने अपने आप आ जाएगा, परंतु करने से पहले ही उसका ढिंढोरा मत पिटेगा, अन्यथा दोस्तों आपका काम भी नहीं होगा और लोग भाग समझ सकते हैं आप किस तरह के होते हैं। कोई भी आपकी तरक्की नहीं चाहता है। इन तीन दिनों में दोस्तों कोई शुभ समाचार मिल सकता है जिससे आपकी जो दिनचर्या है अस्त व्यस्त हो जाएगी। तनाव और चिद्ध चिद्धापन आपके ऊपर हावी हो जाएगा, जिसकी वजह से आप बिना मतलब ही दूसरों से उलझ सकते हैं। लेन देन से संबंधित मामले बहुत ही सावधानी से करेंगे तो आपके लिए दोस्तों अच्छा रहेगा। वहीं ध्यान रखिएगा कि आपको कोई चिंता इन दिनों सता सकती है। कोई व्यक्तिगत चिंता सताएगी जिसकी वजह से अपने आप को आप असहाय और अकेला महसूस करेंगे। कभी-कभी खुद को अकेला महसूस कर सकते हैं। कुछ चीजों के लिए आपको कर्जा भी लेना पड़ डी एच सकता है।
आपके अपने नजदीकी लोग ही आपको भ्रमित भी कर सकते हैं, इसलिए सचेत रहें और अपनी गुप्त योजनाओं को गुप्त रखें, किसी के सामने जाहिर ना करें। अगर आपके परिवार में कोई अविवाहित है जिसका विवाह कई समय से नहीं हुआ है, तो उस सदस्य के विवाह से संबंधित रिश्ता भी आ सकता है दोस्तों, जिससे आपके घर में रौनक आ जाएगी। पुनः कोई धार्मिक गतिविधि भी संभव दिखाई दे रही है। वहीं दोस्तों, लव अफेयर्स के मामले में आप लोग इस समय लकी रहेंगे। जो लोग अपने लिए पार्टनर की खोज में हैं, अपने लिए दोस्त तो अपना जीवन साथी देख रहे हैं, उनके लिए भी यह समय बहुत अच्छा रहेगा। आपको अपने भविष्य का, अपने सपनों का जीवन साथी मिल सकता है। इसलिए दोस्तों तैयार रहें और दोस्तों बिल्कुल ध्यान रखिएगा इस बात का। वहीं अपने विचारों को खुद तक सीमित रखें, अन्य लोगों की बात समझने की और समझाने की कोशिश ना करें। दोस्तों ध्यान रखिएगा, अन्य लोगों को समझाना बहुत मुश्किल होता है, इसलिए अपने आप पर ही दोस्तों कुछ चीजों को रखें तो अच्छा रहेगा। विचारों में स्पष्टता नजर आ रही है, लेकिन खुलकर बात करना चाहिए। आपको किसी एक ही लक्ष्य पर ध्यान बनाए रखना चाहिए, पहले उसे कंप्लीट करें, फिर किसी दूसरी चीज पर आपको आगे आना चाहिए। दोस्तों हमेशा ध्यान रखिएगा कि जहां पर आपकी कोई कीमत ही ना हो, जहां पर आपकी कोई कीमत ना हो, आपकी इज्जत ना हो, वहां पर रुकना अनुचित है, चाहे वह किसी का घर हो या किसी का मन। दोस्तों इसलिए हमेशा ध्यान रखिएगा कि जहां किसी के मन में भी अगर आपको लग रहा है कि यह मेरी वैल्यू नहीं कर रहा है, मेरी इज्जत नहीं कर रहा है, मुझे उतनी तवज्जो नहीं दे रहा है, तो वहां से निकल जाइए। फिर चाहे अगर आप किसी के घर गए हो, वहां पर आपका आदर सम्मान नहीं मिल रहा है, तो वहां से उठिए और आप अपने रास्ते निकल जाइए, क्योंकि ऐसी जगह दोस्तों जाना ही अनुचित है जहां पर आपकी कोई कीमत ना हो। दोस्तों क्योंकि आप बहुत कीमती इंसान हो और जिंदगी में दोस्तों कभी भी निराश मत होना। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो हमेशा जिंदगी से हार जाते हैं और दोस्तों कुछ ऐसा निर्णय ले लेते हैं जिसको दोस्तों कभी भी अपने दिमाग में सोचना ही नहीं चाहिए। परंतु ध्यान रखिएगा कि कभी भी निराश नहीं होना चाहिए, क्योंकि क्या पता कल वह दिन हो जिसका आपको सालों से इंतजार था। इसलिए निराश कभी भी मत होना। अपनी जिंदगी से स्वास्थ्य की बात करें तो आपका स्वास्थ्य समय अच्छा रहेगा। तीन दिनों में घर के किसी सदस्य का स्वास्थ्य बिगड़ सकता है, जिससे आप भी दोस्तों तनाव में रहेंगे। काफी पैसा डॉक्टर और दवाइयों पर भी खर्च करना पड़ सकता है, इसीलिए पहले से तैयार रहें। अगर पहले से किसी को परेशानी होती है तो तुरंत इलाज कर लें, वरना डील दोगे तो परेशानी बढ़ सकती है। कामकाज में दोस्त उतना मन नहीं लग पाएगा जितना आप सोच रहे होंगे, इसलिए पहले इन चीजों पर ज्यादा ध्यान दें। कोई ऐसा हो भी तो उसको तुरंत सही करने की कोशिश करें।
दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगले तीन दिनों का महारास फुल था। आप लोगों के लिए कोई सवाल परेशानी हो तो बताइएगा, आपको समाधान जरूर बताएंगे। तो मित्रों, हमारे गुरुजी कहते हैं कि पत्थर सदैव हाथ से तोड़ने की अंतिम चोट से टूटता है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि पहले की सभी चोटें बेकार गई हों। इसी तरह मित्रों, इसका ताल्लुक हमारे जीवन से भी है कि सफलता निरंतर प्रयासों का ही परिणाम है। जी हां मित्रों, जब तक आप निरंतर प्रयास पहले भी करते आए हैं और अभी भी करेंगे तो आपको सफलता अवश्य ही मिलेगी। इसलिए मित्रों, जीवन में हमेशा मेहनत करते रहिएगा, क्योंकि मेहनत का फल आज नहीं तो कल अवश्य मिलेगा। तो मित्रों, गुरुजी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। गुरुजी का यह ज्ञान आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखिएगा। तो भविष्य से संबंधित नकारात्मक विचार दूर करने की कोशिश करें और किसी मित्र के साथ अपनी भावनाओं को बांटने की कोशिश करें। जी हां मित्रों, उनकी मदद से आपको समस्याओं का हल जरूर प्राप्त होगा और परिवार के किसी व्यक्ति की सेहत से संबंधित चिंता आपको हो सकती है। मित्रों, जब तक आप अपनी भावनाओं को किसी के साथ बांटेंगे नहीं, तब तक आपको समस्याओं का हल प्राप्त भी नहीं होगा और मार्ग भी नहीं प्राप्त होगा। इसलिए मित्रों, खुद को घुटन महसूस न होने दें। यदि आपके जीवन में कोई समस्याएं हैं तो लगता है कि कोई अपना है तो आप अवश्य शेयर कीजिए। वहीं ध्यान रखिएगा कि अनेक अवसर प्राप्त होने के बाद भी उनका ठीक से इस्तेमाल आप नहीं कर पाएंगे और पार्टनर के द्वारा बोली गई बातों को समझने की कोशिश करें, क्योंकि पार्टनर आपको अच्छे से समझ रहा है और जब तक आप पार्टनर को ध्यान नहीं दे पाएंगे, पार्टनर की तरफ आप सही से बर्ताव नहीं कर पाएंगे, तो इस वजह से आपके रिश्ते डगमगा सकते हैं। साथ ही मित्रों, आपको ध्यान रखना है कि मानसिक रूप से थकान महसूस होगी, लेकिन इस कारण किसी भी काम में बाधा नहीं आएगी। जो कार्य चल रहे हैं वह चलते रहेंगे और परिवार के लोगों के साथ रिश्तों में आपको उतार चढ़ाव नजर आएगा, लेकिन आप उनके पक्ष को समझने की कोशिश करेंगे और बड्डी ही खरीदारी से संबंधित दुविधा आपको महसूस हो सकती है। जी हां मित्रों, करियर से संबंधित जो प्रश्न मन में उठ रहे हैं उनका जवाब अनुभवी व्यक्ति से प्राप्त करने की कोशिश करनी होगी। अनुभवी व्यक्ति द्वारा ही आपको जीवन में आगे के नए मार्ग मिलेंगे। और मित्रों, लव रिलेशनशिप में उतार चढ़ाव महसूस होंगे, लेकिन स्थिति नकारात्मक नहीं है। जी हां, लेकिन आप सोच सोच कर उसे नकारात्मक बना सकते हैं। तो ज्यादा सोचे ना मित्रों, क्योंकि जब आप ज्यादा सोच विचार करेंगे तो इस वजह से परिस्थिति भी नकारात्मक बनेगी और आपके कार्य भी नहीं बनेंगे।
मित्रों, मानसिक रूप से होने वाली तकलीफों को सुलझाने की जिद आपके लिए और तकलीफ बढ़ा सकती है, इसलिए ज्यादा जिद ना करें। साथ ही आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि जो भी भावनाएं आपको महसूस हो रही हैं उन्हें पूरी तरह से समझने की कोशिश करनी होगी, क्योंकि आप ऊपरी मन से इन भावनाओं को देखकर थोड़ा सा व्याकुल हो रहे हैं। और मित्रों, तभी परिस्थिति के साथ समझौता कर पाना आपके लिए संभव होगा जब तक आप उन्हें समझने की कोशिश नहीं करेंगे। परिवार के लोगों के द्वारा डाले गए दबाव की वजह से कुछ निर्णय मर्जी के खिलाफ लेने पर डी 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 एच सकते। तो वैवाहिक जीवन में भी आपके उतार चढ़ाव इस समय बन रहा है। मित्रों, इस बात का ध्यान रखिएगा कि सोच विचार करके किसी निर्णय तक आप पहुंच पाएंगे और उस पर टिके रहने की भी कोशिश आपको करनी होगी। भावनाओं को नियंत्रण में रखना अति आवश्यक है, क्योंकि मित्रों, भावनाओं में आकर ही आप अक्सर गलत फैसले ले बैठते हैं, तो कुछ लोगों के साथ बातचीत भी कम हो सकती है। लेकिन वक्त के साथ यह रिश्ता सुधरता हुआ नजर आएगा और इस रिश्ते के सकारात्मक परिणाम आपको देखने को मिलेंगे। वहीं करियर से संबंधित चिंता दूर होने की वजह से अपने काम को बड़े स्तर पर कर पाना आपके लिए संभव होगा और पार्टनर के साथ बातचीत कम होने से चिंताएं बनी रह सकती हैं। जी हां मित्रों, इस बात का भी विशेष ध्यान रखिएगा कि भौतिक सुखों की अपेक्षा बढ़ सकती है, जिसके लिए आप क्षमता से अधिक पैसा खर्च करते हुए नजर आएंगे। लेकिन मित्रों, अपने कर्जों को मिटाने की कोशिश बढ़ानी होगी, वरना भविष्य में आर्थिक परिस्थिति जटिल बन सकती है। तो मित्रों, आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि जितनी अपनी क्षमता है, अर्थात जितना चादर है, उतने ही पैर पसार लेगा, क्योंकि यदि आप ज्यादा खर्च करेंगे तो इस खर्च के चक्कर में मित्र आपको आर्थिक स्थिति से जूझना पड़ सकता है। काम से संबंधित कॉन्ट्रैक्ट को स्वीकार करने से पहले पेमेंट से संबंधित बातचीत को स्पष्ट रूप से करना होगा और रिलेशनशिप संबंधित निर्णय आपके आगे बढ़ने लगेंगे। वहीं आपको पेट में जलन महसूस हो सकती है, तो पेट में यदि आपको कुछ गड़बड़ी दिखी तो आप या तो आयुर्वेदिक चीजों का सेवन करें या फिर तुरंत किसी अच्छे चिकित्सक से सलाह लें और तनाव रहने से सेहत में बिगाड़ नजर आ सकता है, तो ज्यादा तनाव को अपने ऊपर हावी न होने दें। पूरा आराम करने पर ध्यान देने की आवश्यकता होगी और नींद से संबंधित समस्या बढ़ती हुई नजर आ रही है और मन में उत्पन्न हो रही चिंता का हल ढूंढने में वक्त लगेगा। मित्रों, अपनी इच्छा शक्ति को बनाए रखें। जी हां मित्रों, कहते हैं कि शांतिप्रिय लोग आनंदमय जीवन व्यतीत करते हैं, उन पर हार या जीत का कोई प्रभाव नहीं पड़ ढाता। उन्हें लोग कुछ भी कहें उन्हें तनिक असर भी नहीं पड़ ढाता। इसलिए अपने जीवन में हमेशा ध्यान रखिएगा कि जितना शांतिपूर्ण तरीके से आप जीवन व्यतीत करेंगे, जीवन उतना ही बेहतरीन बनेगा। तो गुरु जी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। तो आइए अब बात करते हैं कि आने वाले 24 घंटों की लीला कैसी रहेगी। मित्रों, आपको सबसे पहले तो यही ध्यान रखना है कि साल की शुरुआत लड़ाई झगड़ों के साथ बिल्कुल भी ना करें।
बेकार के विवादों से अपने आप को जितना ज्यादा हो सके आज के दिन दूर ही रखना है। आप देखेंगे मित्रों कि व्यस्ततम दिनचर्या के बावजूद भी आप।